यूपीएससी प्रिपरेशन में ऑप्शनल सब्जेक्ट एक मेजर रोल प्ले करता है आपका, क्योंकि इसका वेटेज सबसे ज़्यादा होता है 500 मार्क्स का। दो पेपर होते हैं आपके 250 250 मार्क्स के। अब क्योंकि इतना अच्छा खासा वेटेज है तो हमें काफ़ी सारी चीज़ें कंसिडर करनी पड़ती हैं ऑप्शनल को चूज़ करने से पहले। हम जो भी ऑप्शनल चूज़ करते हैं, सबसे पहला तो यही है कि आपका इंटरेस्ट होना चाहिए उस सब्जेक्ट में। इसके अलावा दूसरे कई सारे पॉइंट्स हैं जिनको आपको कंसिडर करना होता है, जैसे कि इसका सक्सेस रेट कितना है, ये स्कोरिंग है या फिर नहीं है, इसका स्टडी मटेरियल अवेलेबल होगा, इसका गाइडेंस मेंटोरशिप मुझे मिलेगी या नहीं मिलेगी, सिलेबस कितना बड़ा है, कितना पोर्शन इसका डायनामिक है, कितना स्टैटिक है, ये कई सारे पॉइंट्स हैं जिनको हमें कंसिडर करना होता है। तो ये सारे पॉइंट्स में अगर हम देखते हैं, सारे पॉइंट्स को अगर हम देखते हैं Philosophy Optional में, तो Philosophy Optional में ये सारे पॉइंट्स कवर होते हैं आपके काफ़ी बेनिफिट के फॉर्म में। Philosophy Optional अगर आप चूज़ करते हैं तो आपको काफ़ी सारे बेनिफिट मिलते हैं। सबसे पहला बेनिफिट है कि जो आपके ऑप्शनल्स की लिस्ट है उसमें सबसे छोटा सिलेबस है Philosophy Optional का, और ये चार महीने में आप कंप्लीट कर लेते हैं। इतना छोटा सिलेबस है कि चार महीने में कंप्लीट हो जाता है। एवरेज सक्सेस रेट जो है वो उसका 7.9 है। इसके अलावा जो अगर आप बात करते हैं कि स्कोरिंग है या फिर नहीं है, तो इसका जो हाईएस्ट स्कोर रहा है अभी तक 327 मिहिर पटेल लेके आए थे, जिनके 327 मार्क्स आए थे और रैंक आई थी 27। स्टैटिक सब्जेक्ट है, डायनामिक का पोर्शन नहीं है, तो यहाँ पे सर्टेनिटी बनी रहती है कि जो सिलेबस है वहीं से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, इसके बाहर से कोई क्वेश्चन आने वाला नहीं है। इसके अलावा अगर बात करते हैं सब्जेक्ट के नेचर की, तो it is completely logical subject, theoretical नहीं है, जहां पे आपको चीज़ों को याद नहीं करना, आपको चीज़ों को सिर्फ समझना है। You have to understand the concept. Once you understand the concept, you will be able to write good answers in Philosophy Optional as well as in other GS subjects and other papers. क्योंकि ये जो सब्जेक्ट है ये लॉजिकल सब्जेक्ट है, तो आपको एक थॉटफुल एस्पिरेंट बनाता है, और थॉटफुल एस्पिरेंट अगर आप होते हैं तो आपके राइटिंग स्किल्स भी ये इंप्रूव करता है। कई सारे आपके जीएस के पेपर्स हैं जिनको ये ओवरलैप करता है। पेपर फोर है आपका एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड, उसमें जो यूनिट फाइव है उसमें आपसे इंडियन और वेस्टर्न फिलोसफी के, इंडियन और वेस्टर्न जो थिंकर्स हैं उनके पर्सपेक्टिव्स पूछे जाते हैं एथिक्स, मोरालिटी और वैल्यूज़ के रेफरेंस में। वहाँ ये आपको ओवरलैप करता है। अगर Philosophy Optional को चूज़ करते हैं तो वहाँ पे उन थिंकर्स को आप ऑलरेडी पढ़ चुके होते हैं। तो इस तरीके से आपका एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड में पेपर में आपकी हेल्प करता है। इसके अलावा आपका जो एसे वाला पेपर है, तो एसे वाले पेपर में आपने देखा होगा सेवेंटी परसेंट क्वेश्चंस आपके फिलोसॉफिकल रहते हैं, उनका नेचर फिलोसॉफिकल रहता है, डायरेक्ट फिलोसॉफी से क्वेश्चंस आते हैं। तो अगर आप Philosophy Optional चूज़ करते हैं तो वहाँ भी आपको बेनिफिट रहता है। 250 मार्क्स का जो आपका एग्जाम होता है वहाँ भी आपको ये काफ़ी हद तक हेल्प करता है। इसके अलावा कई सारे सोशल एंड पॉलिटिकल के टॉपिक्स हैं, जैसे कि equality, liberty, justice, sovereignty, individual and state, Rights, accountability, duties, forms of government, theocracy, monarchy, democracy, crime and punishment, corruption, mass violence, genocide, gender discrimination, caste discrimination, ये कई सारे टॉपिक्स हैं जो कि आपके सोशियोलॉजी और पॉलिटी में आपकी हेल्प करते हैं, जहां पे आपको वेरियस थिंकर्स के आपको वेरियस थॉट्स मिलते हैं, जो थॉट्स आपके जीएस के पेपर्स में भी अगर आप इंक्लूड करते हैं तो वहाँ भी आपका स्कोर बेटर होता है। तो कुल मिला के Philosophy Optional आपके ओवरऑल प्रिपरेशन के लिए काफ़ी अच्छा है। और अगर हम देखते हैं कि फिलॉसफी इतना ओवरलैप करता है दूसरे पेपर्स को, तो हम इससे ये इन्फ्लुएंस लगा सकते हैं कि इसका मतलब ये है कि यूपीएससी हमसे ये चाहता है कि अगर हम यूपीएससी की प्रिपरेशन करते हैं तो हमें फिलॉसफी तो पढ़नी ही है, फिलॉसफी की नॉलेज तो होनी ही चाहिए। Philosophy Optional के लिए नहीं तो दूसरे जीएस के पेपर्स के लिए, एथिक्स के लिए चाहिए, एसे के लिए चाहिए, सोशल एंड पॉलिटिकल जो व्यूज़ हैं, पर्सपेक्टिव्स हैं थिंकर्स के, उसके लिए चाहिए। तो कुल मिला के Philosophy Optional काफ़ी बेनिफिशियल है आपके लिए अगर आप चूज़ करते हैं अपने यूपीएससी के प्रिपरेशन में, या आपके ओवरऑल यूपीएससी प्रिपरेशन में हेल्प करता है, right from prelims to interview. Interview में भी जब आपको पूछा जाता है कि भाई आपका ऑप्शनल कौन सा था, तो आप बताते हैं फिलॉसफी। तो वहाँ भी आपके काफ़ी सारे जो क्वेश्चंस हैं वो फिलोसॉफिकल पर्सपेक्टिव्स के ऊपर डिपेंड करते हैं, जिनको आप ऑलरेडी फिलॉसफी में पढ़ चुके होते हैं। और दूसरे जो क्वेश्चंस होते हैं उनके आंसर्स भी आप बेटर तरीके से दे पाते हैं, क्योंकि फिलॉसफी आपके, आपके वेरियस पर्सपेक्टिव्स को डेवलप करता है, आपको एक थॉटफुल एस्पिरेंट बनाता है। एक ही प्रॉब्लम के डिफरेंट सॉल्यूशंस आपके पास होते हैं क्योंकि डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स आपको मिलते हैं यहाँ पे डिफरेंट स्कूल्स ऑफ थॉट से और डिफरेंट फिलोसोफर्स से। और इतना ही नहीं, Philosophy Optional सिर्फ यूपीएससी प्रिपरेशन में नहीं, आपकी पर्सनल लाइफ में भी काफ़ी हेल्प करता है, क्योंकि this is not only a subject but it is life, the way of life, जीवन जीने का तरीका है। अगर आप चार महीने फिलॉसफी पढ़ते हैं तो चार महीने आप अपने आप को देखेंगे कि मेरी पर्सनैलिटी में एक सिग्निफिकेंट चेंज आया है। फिलॉसफी आपकी पर्सनैलिटी को ही ट्रांसफॉर्म कर देता है, एक मॉडिफिकेशन, मॉडिफिकेटेड वर्जन में आपको ट्रांसफॉर्म करता है, जहां पे आप अपने आप को पाते हैं कि अब मेरी लाइफ में उतनी प्रॉब्लम्स नहीं, अगर होती भी हैं तो उनसे डील करने के तरीके आप सीख चुके होते हैं। तो कुल मिला के फिलॉसफी एक लाइफ चेंजिंग सब्जेक्ट है, चाहे आप यूपीएससी प्रिपरेशन के लिए पढ़ते हैं या फिर वैसे ही पढ़ते हैं अपनी लाइफ के लिए। तो इतने सारे बेनिफिट्स हैं Philosophy Optional के साथ में, तो अगर आप इसको चूज करते हैं तो ये सारे बेनिफिट्स को आप अवेल कर पाएंगे। हमारा अगला जो Philosophy Optional का बैच है वो स्टार्ट हो जाए हो रहा है थर्टीएथ ऑफ अक्टूबर के, जिसके एडमिशंस आज स्टार्ट हो चुके हैं। इसमें आपको लाइव क्लास के साथ साथ टेस्ट सीरीज में मिलते हैं, प्लस स्टडी मटेरियल मिलता है। आपको एक सिंगल बुक भी परचेज करने की ज़रूरत नहीं है मार्केट से। मैंने, मैंने जो अपना स्टडी मटेरियल प्रिपेयर किया है काफ़ी रिसर्च के बाद में, जो बेस्ट स्टैंडर्ड बुक्स हैं मार्केट में उनको कंपाइल करके काफ़ी रिसर्च के बाद में कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं जो कि बुक्स में भी नहीं मिलते, स्टैंडर्ड बुक्स में नहीं मिलते, तो उन टॉपिक्स पे काफ़ी रिसर्च होती है।
कुछ रिसर्च पेपर्स होते हैं वहाँ मिलते हैं, या फिर थीसिस होती है पीएचडी की वहाँ से मिलती हैं। तो इस तरीके से मैंने अपना स्टडी मटेरियल इस तरीके से तैयार किया है कि जो कि एक नॉन फिलोसफी के बैकग्राउंड का एस्पिरेंट अगर आता है तो उसको आराम से कॉम्प्रिहेंड कर सकता है। इजी लैंग्वेज में मैंने एक्सप्लेन किया है विद एग्जांपल्स। अभी जो 2024 का एग्जाम हुआ था वहाँ पे आप देखोगे अगर पेपर्स को और मेरा स्टडी मटेरियल देखोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि मेरे स्टडी मटेरियल और मेरे टेस्ट सीरीज में जो क्वेश्चंस हैं, ऐसा लगता है कि यूपीएससी ने उन्हीं क्वेश्चंस को कॉपी पेस्ट कर दिया है। मेरे स्टूडेंट्स का यही फीडबैक था, जो मेरे एनरोल्ड स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने यही कहा था कि सर क्या आपने अपनी पीपीटीज दे दी थी यूपीएससी को, ऐसा लग रहा है कि जैसे आपकी पीपीटीज और आपकी टेस्ट सीरीज से ही क्वेश्चंस उन्होंने फॉर्म कर दिए हों। मैं हमेशा ये ध्यान रखता हूं कि मेरा स्टडी मटेरियल इस तरीके का हो कि जिसमें यूपीएससी कैसे भी क्वेश्चन पूछे आपसे, आप आराम से उसके आंसर अच्छे से दे सकते हैं। हमारी live classes Monday to Friday होती हैं, जिनकी टाइमिंग एक बजे से चार बजे तक होती है। तीन घंटे की लाइव क्लासेस होती हैं जो कि रिकॉर्ड भी हो जाती हैं। अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल हैं या फिर एक से चार के टाइम पे अवेलेबल नहीं होते तो आप रिकॉर्डेड सेशंस को भी देख सकते हैं। इसके साथ साथ हमारी जो टेस्ट सीरीज़ है वो चलती हैं। लाइव क्लास के साथ साथ हमारी टेस्ट सीरीज़ चलती है जिसमें बारह टेस्ट होते हैं, आठ सेक्शनल टेस्ट होते हैं और चार फुल लेंथ टेस्ट होते हैं, जो कि आपके लाइव क्लासेस के साथ साथ चलती है। एनरोलमेंट के बाद मैं आपको अपने ग्रुप्स में ऐड कर देता हूं, जो कि हमारा टेलीग्राम पे और व्हाट्सएप पे ग्रुप है, जहां आप अपने आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं और जो भी आपके डाउट्स होते हैं उनको हम सॉल्व करते हैं। मेरी आईडी है Gupta Saurabh B L Y one. कभी भी आपको फिलोसफी से रिलेटेड कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे वहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, एडमिशन से पहले भी और एडमिशन के बाद भी। So this is all about my live classes. काफ़ी छोटा सिलेबस है, चार महीने में आपका कंप्लीट हो जाता है, जिसमें आपका टेस्ट सीरीज भी रहती है। तो this is all about my live classes जो कि स्टार्ट हो रही है थर्टी ऑफ अक्टूबर को, जिसकी फीस काफ़ी अफोर्डेबल है फोर्टीन ट्रिपल नाइन अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं एस जी लाइव। इसके अलावा स्टडी आई क्यू से आप कोई भी कोर्स परचेज करते हैं, पी टू आई का फाउंडेशन बैच, यूजीसी नेट के लिए या फिर कोई भी बैच परचेज करते हैं, तो अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे एस जी लाइव तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है। So this is all about live classes. Thank you so much for joining this session. Have a good day, good luck. Stay tuned to Study IQ and see you in the live batch.